ओम वंदे मातरम, जय भारत, भाई राजीव दीक्षित अमर रहे। आज का ये वीडियो समर्पित है कैंसर रोगियों को। नीम, जिसके बारे में कहते हैं कई हकीम और एक नीम बात बराबर है। आज नववर्ष है और जब नववर्ष होता है तो प्रकृति में परिवर्तन होता है, नया होता है, मनुष्य का रक्त इस समय चेंज हो रहा होता है। तो नव वर्ष से यानी कि आज से लेके और अगले लगभग पंद्रह दिन तक आप लगभग 25 से 30 इस प्रकार के नीम के पत्ते, यानी कि मैं यूँ कहूँ कि ये लगभग इतना, इन दोनों को हम जोड़ लें, लगभग इतना नीम के पत्ते आपको लेने हैं रोजाना। ये कैंसर रोगियों के लिए मात्रा है, अगर कैंसर रोगी नहीं है तो आधा कर दे। इतने नीम के पत्ते और तीन चार काली मिर्ची, ये इस प्रकार की काली मिर्ची, तीन चार काली मिर्ची ले लें साथ में, इनकी चटनी बना लें और सुबह सुबह खाली पेट अगर रोगी पीता है तो उसका रक्त साफ हो जाता है और रक्त साफ मतलब शरीर की सभी बीमारियां समाप्त। तो ये पंद्रह दिन कैंसर रोगी अवश्य ले। ना केवल कैंसर, नीम का अद्भुत लाभ है शुगर में भी, शुगर के रोगियों के लिए भी नीम अमृत के समान है। इतना ही नहीं, जिनको गुर्दे में पथरी है, इन नीम के पत्तों को, यानी कि जब पथरी हो तो कच्चे पत्तों की आवश्यकता नहीं है, पके हुए पत्ते, जैसे ये पुराने पत्ते हैं, पके हुए पत्ते लेके छांव में सुखा के और उसकी राख बना ले, यानी कि उसे जला दे और दो ग्राम राख, फिर से मैं बता रहा हूँ, दो ग्राम राख सुबह खाली पेट ले और शाम को खाली पेट ले तो गुर्दे की पथरी भी बाहर निकल जाती है। इस इतना ही नहीं, नीम के माध्यम से आप आपके जो कील मुहासे हैं वो भी ठीक कर सकते हैं। पुराने से पुराना अगर जख्म है तो नीम का तेल लगाएंगे तो जख्म ठीक होगा। आपके चेहरे पे आभा नहीं है, चमक नहीं है, आप थोड़ा थोड़ा नीम प्रयोग करेंगे तो आपके चेहरे पे चमक आ जाएगी। आपको भूख कम लगती है तो आप मात्र चार पाँच दिन नीम के पत्ते लेंगे कम मात्रा में, यानी कि इतने से पत्ते लेंगे इस समय, तो आपकी भूख बढ़ जाएगी। जिन लोगों को साल भर बुखार रहता ही रहता है, इस समय पंद्रह दिन अगर लगातार वो नीम का प्रयोग करेंगे तो साल भर जो आपको बुखार आता है वो बुखार भी समाप्त हो जाएगा। तो मेरा सभी से निवेदन है, इस समय नीम बहुत ही उपयोगी है। वैसे तो साल भर उपयोगी होता है, साल भर उपयोगी होता है, लेकिन ये पंद्रह दिन नीम का प्रयोग सभी लोगों को करना चाहिए, पूरे भारत को प्रयोग करना चाहिए। और जितने भी बीमारियां हैं उसका कम से कम सत्तर परसेंट हिस्सा ये नीम ठीक कर देगा। इसलिए कैंसर रोगियों से विशेष अनुरोध और बाकी लोगों से भी निवेदन कि आप अवश्य पंद्रह दिन नीम का प्रयोग करें। वंदे मातरम, जय भारत, भाई राजीव दीक्षित अमर रहे, जय बाबा दयाराम दास।